नमस्कार, Education India पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। अभी हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं SSC CPO SI की आंसर की के बारे में। आपको बता दें सीपीओ एसआई की आंसर की जारी कर दी गई है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस प्रकार से आप सीपीओ एसआई की जो आंसर की है वो डाउनलोड करेंगे। पूरा प्रोसेस आपको इस वीडियो में दिखाया जाएगा, इसलिए आप इस वीडियो को ध्यान से पूरा जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और साथ ही ऐसे वीडियोस देखने के लिए बिना किसी देरी के चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें। अब आइए वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि किस प्रकार से आपको आंसर की डाउनलोड करनी है। तो आपको बता दें SSC CPO SI की आंसर की डाउनलोड करने के लिए आपको गूगल क्रोम या अन्य कोई ब्राउजर ओपन करना है और यहां पर आपको सर्च करना है Education India live dot com. आप गूगल में लिखेंगे Education India live dot com और सर्च कर लेंगे। दोस्तों सर्च करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक नया पेज आएगा। यहाँ पर जो सबसे ऊपर Education India वेबसाइट देखने को मिल रही है, इस वेबसाइट को आपको ओपन कर लेना है। वेबसाइट को ओपन करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक नया पेज आएगा। यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे की ओर आ जाना है। जैसे ही थोड़ा सा नीचे की ओर आएंगे तो आप देख पाएंगे SSC CPO की आंसर की यहां से देखें। इस लिंक पर क्लिक करके आपको इस पोस्ट को ओपन कर लेना है। इस पोस्ट को ओपन करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक नया पेज आ जाएगा। यहां पर आपको थोड़ा सा नीचे की ओर आ जाना है। जैसे ही दोस्तों आप थोड़ा सा नीचे की ओर आएंगे तो आपको यहां पर देखने को मिल जाएगा SSC CPO Answer Key 2022 Link. इस लिंक पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा। यहां पर कैंडिडेट लॉगिन का ऑप्शन आ रहा है, तो आप क्या करेंगे, अपने रोल नंबर यहां पर डालेंगे। रोल नंबर जो कि आपको आपके एडमिट कार्ड पर देखने को मिलेंगे और पासवर्ड डालेंगे। पासवर्ड भी आपको एडमिट कार्ड पर देखने को मिल जाएंगे। रोल नंबर के ठीक नीचे आपको पासवर्ड देखने को मिलेंगे। इन दोनों ही डिटेल को आप डालेंगे और फिर आप लॉगिन पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही दोस्तों आप लॉगिन करेंगे तो कुछ इस प्रकार से आपके सामने एक पेज आएगा। यहाँ पर आपको सबसे नीचे की ओर आ जाना है और क्लोज का बटन आपको दबा देना है।
क्लोज करते ही दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक नया पेज यहाँ पर आएगा। Question paper and answer key के सेक्शन में आप देखने को मिल जाएगा आपको यहाँ पर to download your question paper for sub inspector in Delhi police and central armed police forces examination 2022 click here to generate. यहाँ पर जो हियर लिखा हुआ है इस हियर पर आप क्लिक करेंगे। अब दोस्तों कुछ इस प्रकार से आपके सामने आपकी आंसर की ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आप अपनी बेसिक डिटेल देख पाएंगे, उसके बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप क्वेश्चन देख पाएंगे, यहाँ पर आप स्टेटस देख पाएंगे और यहाँ पर आप सही जवाब देख पाएंगे। जैसे पहले के अंदर तो यहाँ पर जो कैंडिडेट द्वारा कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया गया है, लेकिन दूसरे क्वेश्चन के अंदर आप देख सकते हैं यहाँ पर जो ऑप्शन चूज किया गया था वो पहला था और यहाँ पर जो सही ऑप्शन है वो भी पहला है। अगले भी सवाल में भी आप यहाँ देख लेंगे तो आप देखेंगे चौथा जो ऑप्शन था वो सेलेक्ट किया गया था और यहाँ सही जो ऑप्शन है वो भी चौथा है। उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे सेकंड जो ऑप्शन था वो सेलेक्ट किया गया था, लेकिन थर्ड ऑप्शन बिल्कुल सही था, तो यहाँ पर इनका गलत हो गया। तो इस प्रकार से आप अपनी आंसर की का मिलान कर लेंगे और इस आंसर की को डाउनलोड करने के लिए आप ऊपर आएंगे और फिर आप प्रिंट पर क्लिक करेंगे। प्रिंट पर क्लिक करते ही ये आंसर की आपके फोन में या आपके कंप्यूटर में डाउनलोड हो जाएगी। ये थी पूरी जानकारी आंसर की देखने को लेकर। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को आप लाइक करिएगा और साथ ही ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए बिना किसी देरी के चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किससे नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।